फ्रेंड्स, आज मैं जो टॉपिक लेके आया है वो बहुत ही इंटरेस्टिंग है। तो मैं ये दो तीन पार्ट में ये करना चाहता हूँ। अभी पहले जो इनिशियल फर्स्ट पार्ट में किया freshers interview के बारे में, तो freshers लोगों का interview कैसे प्रिपरेशन लेना है, कौन सा टाइप का क्वेश्चन उसमें आ सकता है, ये मेरा 17 इयर्स का एक्सपीरियंस में मैंने जो खुद एक्सपीरियंस किया, जितना मैंने interview लिया लोगों का, उसमें से मैं एक जिस्ट बनाया। इंटरव्यूअर का मेंटेलिटी interview लेने के टाइम क्या हो सकता है, interview जो दे रहा है उसको कैसा मेंटेलिटी होगा, कैसे उनको आंसर करना है, how to behave, इसके बारे में मैं थोड़ा सा जानकारी आपको इस टॉपिक में आपको देने वाला हूँ। सबसे पहले आपका बायोडाटा रिज्यूमे आप कैसे बनाओ। अगर आप freshers हो तो आपका रिज्यूम बायोडाटा बहुत ही सिंपल होता है, उसमें ज़्यादा कुछ इन्फॉर्मेशन नहीं रहता है, लेकिन मोस्टली वो एकेडमिक जो आपका क्वालिफिकेशन है, जो एकेडमिक नॉलेज है, उसी के ही बेस पे है। तो इसमें आपका एक freshers का बायोडाटा कैसे हो सकता है, जनरली उसमें आप आपका जो एकेडमिक क्वालिफिकेशंस, आपका रैंक, परसेंटेज, पोजीशन जो है उसमें उस, वो आप उस बायोडाटा में हो सकता है। उस ड्यूरिंग एकेडमिक टाइम में आपने कुछ प्रोजेक्ट अगर परफॉर्म किया तो उसके बारे में डिटेल्स आप दे दीजिए। कुछ इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग आपने अटेंड किया तो ड्यूरिंग आपका कोर्स में वो भी आप उसमें इंक्लूड कीजिए। पर्सनल इंफॉर्मेशन जो आपका है नॉर्मल, जैसे आपका एड्रेस वगैरह, फ़ोन नंबर्स, ईमेल आईडीज़, ये दे दीजिए। Freshers लोगों का रेफरेंस उतना मायने नहीं रखता है उसमें। एक्चुअली freshers लोग का जब लेता है उसका एकेडमिक क्वालिफिकेशन, उसका परसेंटेज, वही आपका रिज्यूम में मेन मेन लेता है, क्योंकि आपके पास तो कुछ एक्सपीरियंस है ही नहीं उसमें लिखने के लिए, कुछ स्पेसिफिक टॉपिक में तो आपका कुछ जानकारी है ही नहीं। तो जो आपका एकेडमिक बेस है उसी के ऊपर आप फोकस कीजिए। अगर साथ में कोई इंडस्ट्रियल ट्रेनिंग और अगर कुछ प्रोजेक्ट आपने परफॉर्म किया तो रिलेटेड इस टाइप का आपने दे दीजिए। फ्रेंड्स, now next thing, आप interview का प्रिपरेशन आप कैसे लोगे? अब फ्रेशर से आपके पास तो ज़्यादा एक्सपीरियंस है ही नहीं interview फेस करने का, आपका मेंटेलिटी में बहुत ही लोग उसमें नर्वस भी हो जाता है interview के दौरान। तो आपको मैं जो बोल रहा हूँ इस हिसाब से थोड़ा प्रिपेयर होके रहिए तो आपको interview फेस करने के लिए आसानी होगा। तो पहले सबसे देखिए, जो आप जब interview देने जा रहे हो, आप आपका आपको और इंटरव्यूअर का बीच में एक ब्रिज जो रहता है वो है आपका रिज्यूमे और बायोडाटा। तो आपका जो इंटरव्यूअर जैसे आप एंटर होते हो तो सबसे पहले आपको इंट्रोड्यूस करने के लिए बोलेगा, उसके बारे में आप थोड़ा सोच के रखिए आप क्या बताना चाहते हो, मतलब ये आपका, आप कहाँ से बिलोंग करते हो, आपका एकेडमिक क्वालिफिकेशन क्या है, शॉर्ट में उसमें ब्रीफ कीजिए, आप कहाँ कहाँ से कौन सा यूनिवर्सिटी से आपने स्टडी किया उसके बारे में थोड़ा बताइए, आपका परसेंटेज रैंक जो भी आपका रिज्यूमे है उसका शॉर्ट एक बताने की कोशिश कीजिए। अभी जो क्वेश्चंस कहाँ से आ सकता है, आपका अगर प्रिपरेशन है तो डेफिनेटली आपका जो क्वेश्चंस है दो साइड से हो सकता है। एक तो एक तो है पहले आपका रिज्यूम और बायोडाटा। बायोडाटा में आपने कुछ टॉपिक्स के बारे में कुछ तो लिखा है, क्वेश्चंस वहाँ से आ सकते हैं। तो आपने रिज्यूम और बायोडाटा में आप जो भी लिखो उसके बारे में आप थोड़ा स्टडी कर लीजिएगा। जो टॉपिक्स आप रिज्यूम बायोडाटा में लिखते हो उसमें से क्वेश्चन आने का 50% चांसेस है। तो वो 50% क्वेश्चंस के, तो जो भी टॉपिक आप लिख रहे हो उसके बारे में थोड़ा इन डिटेल इन्फॉर्मेशन होना है। आपको पूरा दुनिया का इन्फॉर्मेशन नहीं है, बट रिज्यूम और बायोडाटा में आप जो लिख रहे हो उसके बारे में थोड़ा इन्फॉर्मेशन नॉलेज गैदर कर लीजिए, क्योंकि वो एक फर्स्ट है क्वेश्चंस इंटरव्यूअर का माइंड में आता है तो बायोडाटा में जो लिखा है उसके बेस पे। दूसरा क्वेश्चंस कहाँ से आ सकता है, एक तो हो गया उसके बेस में, दूसरा है आपने जो पोस्ट को अप्लाई किया है। पोस्ट को अप्लाई किया मतलब सपोज आपने क्वालिटी एश्योरेंस department के लिए अप्लाई किया कि क्वालिटी कंट्रोल के अप्लाई किया, कि आपने वेट केमिस्ट्री के लिए अप्लाई किया, फिर आपने क्रोमेटोग्राफी के लिए अप्लाई किया। freshers का एक्चुअली ज़्यादातर ऐसा सेक्शन वाइज तो होता नहीं है, department वाइज ही होता है। सपोज हमने क्वालिटी कंट्रोल, क्वालिटी एश्योरेंस और प्रोडक्शन, तो उस department का बेसिक्स जो नॉलेज है उसके बारे में क्वेश्चंस आ सकते हैं। सपोज क्वालिटी कंट्रोल में आपको पूछा जा सकता है कि यहाँ पे एक्टिविटी कैसे हो सकता है, उसमें क्या आ, मतलब एनालिटिकल अगर टेक्निक्स कौन सा यूज होता है, मतलब बेसिक जो टेक्निक्स है pH meter, conductivity, analytical balance के बारे में क्वेश्चन आ सकता है, तो वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। तो एक मैंने बताया आपका रिज्यूम ने आपने जो लिखा है वहाँ से क्वेश्चन आ सकता है। दूसरा है आप जो पोस्ट के लिए आप अप्लाई कर रहे हो उस वहाँ से उसके रिलेटेड कुछ क्वेश्चन आ सकता है। थर्ड है अगर जो interview ले रहे हैं उनको अगर कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट के लिए उनको freshers बंदा चाहिए, सपोज उनको करवाना है सैम्पलिंग एक्टिविटी, तो वहाँ से रिलेटेड वो interview क्वेश्चन करना कि रिलेटेड नॉलेज आपके पास है कि नहीं। एग्जैक्ट नॉलेज तो freshers के पास होगा नहीं, वो इंटरव्यूअर को भी मालूम है, बट एटलीस्ट उनके रिलेटेड नॉलेज है कि उसके बारे में। तो अभी इंटरव्यूअर का माइंड पे क्या है, कौन सा पोस्ट के लिए रिक्वायरमेंट है, वो क्वेश्चंस थोड़ा टफ है, तो उसको आप गेस नहीं कर सकते हो। लेकिन एटलीस्ट ये दो चीज के लिए तो आप प्रिपरेशन कर ही सकते हो। एक तो है आपका रिज्यूमे आपने जो लिखा और दूसरे आपने जो पोस्ट के लिए अप्लाई किया, इसके बारे में तो आपको फुल जानकारी रहता है। थोड़ा आप अगर आप एक्सपीरियंस हो जाते हो तो उसका प्रिपरेशन करने का थोड़ा अलग तरीका है, क्योंकि उस टाइम में आपके पास आपका job प्रोफाइल ये सब आ जाता है, उसके हिसाब से आपको प्रिपेयर होना है। तो मैं बाद में नेक्स्ट वीडियो में आपको बताएंगे। दूसरा है you should be confident and never argue with the interviewer. So आपको कोई क्वेश्चन पूछा तो interview के साथ आर्ग्यू मत करना। सपोज आपको लग रहा है कि आप सही बोल रहे हो, इंटरव्यूअर जो interview ले रहे हैं उनको थोड़ा अंडरस्टैंडिंग में, बट आप उस टाइम में आर्ग्यू मत कीजिए, चुप हो जाइए आप। और आपने ज़्यादा कुछ पर्सनल आपके बारे में interview की कि मेरे को ये job चाहिए ही चाहिए, नहीं ये नहीं तो मेरे को नहीं चलेगा, वो ऐसा कुछ कीजिए मत। जितना आपको क्वेश्चन <coughs> पूछा जाता है उसका शॉर्ट एंड ब्रीफ आप आंसर देते रहिए।
टू द पॉइंट आंसर दीजिए। आप अगर आपको कोई क्वेश्चन का आंसर भी नहीं मालूम है तो आप थोड़ा आप उसको आराम से इंटरव्यूअर का बता दीजिए, क्योंकि फ्रेशर से ज़्यादा कुछ इंटरव्यूअर एक्सपेक्ट नहीं करता है कि ये हंड्रेड परसेंट उनका आंसर दे देगा। बट जितना है, जितना आप दोगे उतना इंटरव्यूअर का आपके ऊपर कॉन्फिडेंस ज़्यादा होते जाएगा। और एक चीज़ आप ध्यान में रखिए, आप जब interview दे रहे हो आप ओवर कॉन्फिडेंट ओवर स्मार्ट बनने का कोशिश मत कीजिए, क्योंकि देखिए जो interview ले रहे हैं बेसिकली उसके अंडर में आपको काम करना है। अगर जो काम दे देना चाहते उसको लगे कि आप उनको ओवर पावर करोगे, आप उनका बात को थोड़ा इधर उधर करना कोशिश करोगे, तो एक अगर आपको नॉलेज है भी तो interview के सामने आप थोड़ा डाउन हो जाओगे। इसी के लिए एक्चुअली काम करना job के लिए मतलब आप किसी के पास जा रहे हो उसको इंस्ट्रक्शन आपको फॉलो करना है, चाहे आपको कितना भी नॉलेज हो। तो इसी के लिए ये माइंड सेटअप से आप जाइए कि आप मैं, मेरे को जो इंस्ट्रक्शन दिया जाएगा, जो भी मेरे को बोल, बोला जाएगा वो मैं फॉलो करके लेंगे। उधर में मैं मेरा नॉलेज दिखाएगा, वहाँ पे मैं मेरा ज़्यादा ओवर स्मार्ट पावर देगा तो आपको फेलियर होने का ज़्यादा चांसेस है। ये आप ध्यान में रखिए, मैंने जो बोला फ्रेंड दोस्तों, आप interview में एकदम सक्सेसफुल हो जाओगे। फ्रेंड्स, नाउ मैं Quality Control department में interview देने के लिए कुछ जो टिपिकल क्वेश्चंस आप फेस कर सकते हो एज ए freshers, उसके लिए मैंने कुछ क्वेश्चंस आंसर बनाया, उसको मैं रीड करके जाता हूँ। अगर आपका कुछ डाउट, कुछ क्वेरीज रहेगा, आप मेरे को कमेंट सेक्शन में पूछ के पूछ सकते हो, ठीक है। जस्ट मैं इधर आपको रीड आउट करके देता हूँ। What is quality control? The main objective of quality control of the pharmaceutical industry is to test the drugs. Means quality control का काम जो है मेन आपको एनालिसिस करके देना है, एनालिसिस करना है, सैंपल का एनालिसिस करना है, ये है Quality Control का main activity. And various stages of production verifying that they are, और एनालिसिस करके आपको क्या प्रूव करना है, आपको ये प्रूव करना है कि they can able to proceed the next stage and release the manufacturing process in accordance with the regulations and specification required the consumption. तो आपका सैंपल्स का जो एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया है, जो स्पेसिफिकेशन है, उसके हिसाब से जो analytical method, test of method है, आप, आपका, आपके पास Quality Control में दो मेन चीज है। एक तो है एनालिटिकल टेस्ट मेथड रहता है और उसका वो टेस्ट मेथड का एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया रहता है। तो Quality Control में बेसिकली आपको क्या करना है, सैंपल को एनालिसिस करना है आपका एनालिटिकल टेस्ट मेथड के हिसाब से, बाद में उसका जो रिजल्ट है वो स्पेसिफिकेशंस और एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया का अंदर आपका रिजल्ट आ रहा है कि नहीं, वही आपको जाँच करना है। उसके हिसाब से आपको बताना है सैंपल पास है और फेल है। ये है Quality Control का main role. Next is what is GDP. देखिए दोस्तों, ये गुड डॉक्यूमेंटेशन, जीडीपी का फुल फॉर्म है गुड डॉक्यूमेंटेशन प्रैक्टिस। ये फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में बहुत ही मायने रखता है। आपको, आप एज ए freshers आप कहीं पे भी काट बीट कुछ नहीं कर सकते हो, वाइट इरेजर, इंक ये सब यूज नहीं कर सकते हो, ठीक है। आपको जो भी अगर कुछ करेक्शंस भी करना है उसका भी एक तरीका है, स्टेट जो आपने रॉन्ग लिखा है उसको भी क्लियर कट आदमी को समझना है कि आपने कुछ मेल प्रैक्टिस तो नहीं किया, डॉक्यूमेंट को फॉल्सफुली चेंज तो नहीं किया। तो गुड डॉक्यूमेंटेशन प्रैक्टिस आपको बहुत ही ध्यान देना है। एज ए freshers आप जब फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में एंटर करोगे, इसके ऊपर तो आपको बहुत ही सीखना है, ये गुड डॉक्यूमेंटेशन प्रैक्टिस का फॉलो करना है। तो बेसिकली आप ये देखो, गुड जान रखो कि गुड डॉक्यूमेंटेशन प्रैक्टिस मतलब आपको जो भी आपने डॉक्यूमेंट किया, चाहे सही है कि रॉन्ग है, उसको ऑल्टर भी किया तो करेक्ट भी किया तो प्रॉपर वे में करना है। वहाँ पे जो आपने पहले जो लिखा था वो भी क्लियरली विजिबल रहना चाहिए, आपने जो नया लिखा है वो भी विजिबल रहना चाहिए, और वो ये डॉक्यूमेंटेशन ऑनलाइन होना चाहिए। ऐसा नहीं कि आप अभी एनालिसिस कर लिया, बाद में आप आपका मन से लिखोगे, कुछ रफ पेज में आपने लिख लिया कुछ फिगर, बाद में ऐसा नहीं चलेगा। जो डॉक्यूमेंटेशन है आपको ऑनलाइन एट ए टाइम आपको करना है, क्लियरली लेजिबल वे में करना है। इसके लिए मेरा और एक वीडियो है एल्कोआ, आप देख सकते हो दोस्तों, उसमें थोड़ा आपको आइडिया मिलेगा। नेक्स्ट है what is GMP, good manufacturing practices. तो गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिसेस का ये आपको इंश्योर करता है जो आपका ड्रग्स है, प्रोडक्ट्स है। एक्चुअली देखो दोस्तों, ये जो फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में हमारा जो एंड प्रोडक्ट है, ये प्रोडक्ट लेकिन जो हेल्दी पर्सन्स के लिए नहीं है, ये जो वीक पर्सन्स है, जो डिजीज है जिसको, उसी पर्सन्स के लिए हम लोग प्रोडक्ट बनाते हैं। तो उसका इम्यूनिटी ऑलरेडी डाउन होता है, अगर उस टाइम में आपने कुछ फॉल्टी प्रोडक्ट दे दिया तो उसके हेल्थ के लिए बहुत ही हार्मफुल हो सकता है। तो हम लोग को जो भी प्रोडक्ट है उसको इंश्योर करना है पेशेंट सेफ्टी के साथ इंश्योर, तो कैसे करना है उसी के लिए गुड मैन्युफैक्चरिंग प्रैक्टिस है। It is a system for ensuring that products are consistently produced and controlled according to quality standard. It is designed to minimize the risk involved in any pharmaceutical product that cannot be eliminated through testing the final products. Say what is the full form of ICH? ये क्वेश्चन आपके पास आ सकता है। It is an International Council for Harmonization of Technical Requirements for Pharmaceutical for Human Use. ये क्या है बेसिकली, ये गाइडलाइंस है। एक्चुअली डिफरेंट कंट्रीज का मेडिसिन के ऊपर, फार्मास्यूटिकल प्रोडक्ट्स के ऊपर डिफरेंट गाइडलाइंस है। इसी के लिए एक इंटरनेशनल ये काउंसिल बनाया गया। बेसिकली ये तीनों कंट्री फॉलो करता है actually, European countries, Japan and US. ये तीनों कंट्री मिलके एक कॉमन प्लेटफॉर्म बनाया, कॉमन गाइडलाइंस बनाया, उसी के ऊपर ये International Council for Harmonization of Technical Requirements for Pharmaceutical Products का है। Then what is SOP? तब दोस्तों फार्मास्यूटिकल इंडस्ट्री में आप एंटर होगा ना, तो आपको जो भी चीज आप करोगे, जो भी एक्टिविटी आप करोगे, उसका एक प्रोसीजर रहता है, स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स। तो इसी के तो आपको वो स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर फॉलो करके ही एक्टिविटी करना। आप आपका मन से कुछ भी करेंगे ऐसा नहीं चलेगा। आपका ईच एंड एवरी एक्टिविटी का एसओपीज रहता है, वो आपको पहले तो आपको एसओपी में ट्रेनिंग लेना है और उसके हिसाब से ही आपको एक्टिविटी परफॉर्म करना है।
नेक्स्ट है what is the definition of calibration. दोस्तों आप अगर Quality Control में कुछ एनालिसिस कर रहे हो, डेफिनेटली आपके लिए एनालिटिकल इक्विपमेंट चाहिए। एनालिटिकल इक्विपमेंट चाहिए तो डेफिनेटली उसको कैलिब्रेट होना है। कैलिब्रेट का मतलब क्या है, आपने जो इंस्ट्रूमेंट से एनालिसिस कर रहे हैं वो इंस्ट्रूमेंट सही परफॉर्म कर रहा है कि नहीं, कैसे आपको मालूम पड़ेगा? तो इस ये मालूम पड़ता है कैलिब्रेशन एक्टिविटी से। कैलिब्रेशन एक्टिविटी आपका प्रूव करता है आपका जो इंस्ट्रूमेंट है वो जो आपका रिक्वायरमेंट के हिसाब से परफॉर्म कर रहा है। तो the determination that a particular instrument of device produces result within the specified limit by comparison with the those produced by the reference or traceable standard over an appropriate range of measurement. तो कैलिब्रेशन में होता क्या है, एक आपका reference known standard, known standard का आपने इंस्ट्रूमेंट में अप्लाई करते हो तो उसमें जो रिजल्ट इंस्ट्रूमेंट देता है और नोन स्टैंडर्ड का रिजल्ट ऑलरेडी आपके पास होता है, तो दोनों में आप कंपेयर करके देखते हो कि भाई दोनों आइडेंटिकल है, आइडेंटिकल है कि सिमिलर है क्या, इसी के लिए। तो ये तो मैं ब-, बहुत ही बेसिक में बताया, एक्चुअली इंस्ट्रूमेंट वाइज इसका क्राइटेरिया डिफरेंट है कैलिब्रेशन प्रोसीजर। तो खाली आप इतना जानकारी रख लो कि जो हमारा इंस्ट्रूमेंट जो एनालिटिकल एक्टिविटी के लिए यूज होने वाला है वो इंस्ट्रूमेंट जो आप हमारे रिक्वायरमेंट के हिसाब से परफॉर्म कर रहे हैं कि नहीं, वही कैलिब्रेशन एक्टिविटी से प्रूव होता है। इसके लिए हम लोग जैसे पीएच मीटर कैलिब्रेशन में हम लोग क्या करते हैं, नोन बफर, बफर सॉल्यूशन आपको मालूम ही होगा जिसका पीएच ऑल्टर नहीं होता है। तो सपोज सेवन बफर मीन्स उसका पीएच सेवन ही होना चाहिए। अगर मैंने एक, अ, सेवन बफर का पी, अ, बफर सॉल्यूशन लिया और पीएच मीटर में मैंने उसको पीएच चेक किया, अगर पीएच इलेक्ट्रोड मीटर उसका सेवन शो कर रहा है, उसके मतलब मेरा इंस्ट्रूमेंट सही चल रहा है। नेक्स्ट है what is analyt-, what are the analytical techniques. So actually in, uh, quality control में मेनली दो डिफरेंस, uh, मेजर दो सेक्शन है, that is wet chemistry and chromatography बोल रहे हैं। तो वेट केमिस्ट्री इन्वॉल्व्स कौन सा है, titration, UV FTIR, refractometer, polarimeter, melting point, particle size analyser, balance, pH, conductivity, volumeter etcetera. और क्रोमेटोग्राफी सेक्शंस में आपको HPLC, GC, IC, LCMS, UPLC ये सब आता है। नाउ जो क्वेश्चन मैं बता रहा हूँ बेसिक इंस्ट्रूमेंट के बारे में आपको थोड़ा जानकारी हो सकता है। How to calibrate an analytical balance. Switch on the scale means balance का आप स्विच ऑन करो, allow it to warm up and then press the button और की फॉर ऑटो कैलिब्रेट और कैलिब्रेट। तो आप वेइंग बैलेंस में देखोगे तो उसमें एक ऑटो कैलिब्रेट का बटन रहता है, उसको प्रेस करना तो इंटरनल ये कैलिब्रेट करता है। इंटरनल कैलिब्रेट जब खत्म हो जाता है फिर आपको क्या करता है, नोन वेट बैलेंस के ऊपर रख के उसको आपको देखना है एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया के अंदर आता है कि नहीं। नोन वेट मतलब सपोज आपके पास स्टैंडर्ड वेट बॉक्स रहेगा, उसके अंदर आपको भी डिफरेंट काइंड का वेट्स रहेगा, ten gram, five gram, two gram, hundred gram, वो वेट सब बैलेंस के ऊपर रख के बैलेंस का रीड जो, आ, रीडिंग आएगा और आपका जो एक्सेप्टेंस क्राइटेरिया होगा आपका एसओपी में उसके अंदर वो आता है कि नहीं, इस टाइम में बैलेंस का कैलिब्रेशन होता है। एक तो है इंटरनल बैलेंस खुद कैलिब्रेट कर लेता है, उसके बाद आपने नॉन वेट बैलेंस के ऊपर रख के उसको आप कैलिब्रेशन करते हो। Next is what is the definition of pH. The full form of the pH is potential of hydrogen.
pH is known as negative logarithm of the hydrogen ion plus ion concentration. pH is measured of how acid and water is. तो जनरली pH अगर सेवन है तो उसको न्यूट्रल माना जाता है, और सेवन से ऊपर में गया तो वो बेसिक माना जाता है, सेवन से नीचे गया तो उसको एसिडिक रेंज बोलता है। तो what is the pH range? pH range is zero to fourteen, seven being neutral and less than the acidic, जो मैंने पहले आपको बताया उसी के बारे में मैंने बताया। Then how to calibrate pH meter. pH meter को कैलिब्रेट कैसे करते हैं? ये pH calibration is the process of adjusting your pH meter by measuring solution of known pH value. This is because the characteristic of your, your electrode will change over time and this need to be compensated for a calibration. Does this by making your pH meter to current uh, characteristic of your pH sensor. तो इसमें एक्चुअली जनरली pH मीटर में क्या करते हैं दोस्तों, बफर सॉल्यूशन लेते हैं। बफर सॉल्यूशन क्या है, मैंने पहले ही बताया आपको, जो सॉल्यूशन का pH ऑल्टर नहीं होता है उसमें आपने थोड़ा एसिड और बेसिक डाल दिया तो भी तो उसका pH फिक्स रहता है। तो आपको करना क्या है, आपको जो आपका रेंज है, आपका pH मीटर का जो रेंज में यूज होता है, जनरली तीन, अगर तीन pH बफर में करते हो तो एक एसिडिक लिया, एक न्यूट्रल लिया, एक बेसिक pH बफर सॉल्यूशन लिया। फिर आपको pH मीटर को डीप करके देखना है कि आपका pH मीटर जो इलेक्ट्रोड जो रीडिंग्स दे रहा है उसके अंदर आ रहा है कि नहीं। मतलब चार आपने pH डीप किया, डेफिनेटली उस टाइम में बेसिक pH अगर कुछ बेसिक रीडिंग दिखाया तो डेफिनेटली आपका pH meter not working properly. Friend, what is the buffer solution? जो मैंने बोला था आपको pH मीटर कैलिब्रेशन के लिए बफर सॉल्यूशन का जरूरत होता है। क्रोमेटोग्राफी में मोबाइल फेस बनाने के लिए ये बफर सॉल्यूशन जुगाड़ होता है, क्योंकि बफर सॉल्यूशन आपका pH को फिक्स रखता है। तो बहुत सारे जगह में एनालिसिस में यूज होता है जहाँ पे आपको फिक्स pH आपका जो सॉल्यूशन है उसका फिक्स pH होना है, तो वो बफर मीडियम में बनाना, बनाया जाता है। तो मैं रीड आउट कर रहा हूँ इसका आंसर्स को। A buffer solution is a water content, water solvent based solution which consists of a mix containing weak acid and the conjugate base of the weak acid or weak base of the conjugate acid of the weak base. They resist a change in pH upon dilution or upon the addition of the small amounts of acid or alkali to them. तो जो मैंने वही बताया आपको, ये जनरली मिक्सचर एक वीक एसिड और conjugate base of the weak acid और वीक बेस का conjugate of the weak base, तो ये रहता है। इसमें स्मॉल क्वांटिटी में आपने अगर पी एसिड और अल्कली डाला तो भी उसको पीएच नहीं चेंज होता है। नेक्स्ट है दोस्तों, और एक क्वेश्चन आपको आ सकता है, what is the normality solution? These are the basic questions related to analytical techniques. मैंने जो भी क्वेश्चन आपको बताते जा रहा हूँ, क्योंकि आप quality control में interview देना जा रहे हो तो डेफिनेटली लोग आप, आपसे एक्सपेक्ट नहीं करेगा कि आप आ, कैसे प्रोडक्ट मैन्युफैक्चर करते हैं, कैसे प्रोडक्ट को उस, उस टाइप का क्वेश्चन है। आपको अगर Quality Control में जा रहे हो तो डेफिनेटली आपको उस टाइप का मतलब analytical techniques, basic techniques related ऐसे freshers के पास क्वेश्चन आ सकता है। तो बेसिक जहाँ पे आपका बेसिक स्ट्रांग है, मतलब आप बेसिक नॉर्मलिटी सॉल्यूशन आप जानोगे तो डेफिनेटली Quality Control में आपको नॉर्मल सॉल्यूशंस का आपका जरूरत है, उसको मैं आपको बनाना पड़ेगा, तो डेफिनेटली आप बना पाओगे। तो इसी का है background. The normality of a solution is the gram equivalent weight of solute per liter of the solution. It may also be called the equivalent concentration. It is indicated using the symbol normal. Generally दोस्तों ये जो normality solution, normal solution, molar solution ये यूज होता है डिफरेंट काइंड ऑफ टाइट्रेशंस में हमारे पास ये Quality Control में यूज होता है। तो इसको बारे में जानकारी रखना आपको बहुत जरूरी है। पिछले स्लाइड में मैं नॉर्मलिटी सॉल्यूशंस में बोला, इसमें मैं मोलर सॉल्यूशंस के बारे में बोल रहा हूँ। मोलर सॉल्यूशन क्या है, molecular weighted present in thousand one litre of the thousand M L of solutions. तो जो भी आपका one, one normal sulphuric acid, sulphuric acid का मॉलिक्यूलर वेट है 98, तो 98 ग्राम इन 1000 एम एल 1 मोलर आपका सॉल्यूशंस बनता है। तो ये है आपका molar, molar solutions. What is the principle of UV? UV visible spectrophotometry is a quantitative technique used to measure how much a chemical substance absorbs light. This is done by measuring the intensity of the light that passes through a sample with respect to the intensity of light through a reference samples or blank. Generally sample का जब concentrations के साथ इसका एक linearity range form करता है, concentration के साथ absorbance, concentration जितना ज़्यादा होता है absorbance उतना high होता है। तो what is the Beer-Lambert law of principle? Beer-Lambert law is states that amount of energy absorbed or transmitted by a solution is proportional to the solution molar absorptivity and the concentration of the solute. तो इसमें से आपको एक क्वांटिटेटिव आइडिया मिलता है आपका सॉल्यूशन में कितना सॉल्यूट है। अननोन सॉल्यूशन में अगर आप रेफरेंस स्टैंडर्ड आपने रन कर दिया नोन कंसंट्रेशन का बीच में, फिर बाद में आपका अननोन सॉल्यूशन और सैंपल को रखा उसके अंदर, तो उसमें जो आपको एब्जॉर्बेंस मिलेगा उसमें से आप जाँच करके बता सकते हो कि आपका सैंपल में कितना क्वांटिटी में सॉल्यूट है। देन दोस्तों next is what is the range of UV. The UV range covers the wavelength range of 100 to 400 nanometer and is divided into three bands: UV A that is 315 to 400 nanometer, UVB 280 to 350 nanometer, and UVC is 100 to 280 nanometers. What is the principle of FTIR? FTIR stands for Fourier Transform Infrared and it is the most common form of the infrared spectroscopy. All infrared act on the principle then when infrared uh, radiation passes through a sample, some of the radiation is absorbed. The radiation that passes through the sample is recorded.
This FTIR आप कहाँ पे यूज करते हो दोस्तों? जनरली अगर आप ड्रग टेस्टिंग में हो तो पता है आपको identification test of the particular molecule 99% cases में एफटीआर में होता है। तो इसी के लिए आपको एफटीआर का प्रिंसिपल्स के बारे में पूछा जा सकता है। यूवी में भी बहुत सारे टेस्ट है, क्लिनिकल सैंपल से ऐसे में है। अभी ज़्यादातर आइडेंटिफिकेशन एंड फिजिकल टेस्ट में यूज होता है, अभी ऐसे वगैरह में यूज नहीं करते हैं। इसी के लिए ये सब आपको पूछा जाएगा। वेट केमिस्ट्री में अगर आप एंटर हो गए तो आप ये सब इंस्ट्रूमेंट ही रहेगा, यूवी एफ टी आई, तो उसका प्रिंसिपल अगर आप बोल पाओगे तो interview का दिल आप वहीं पे जीत लोगे। Then is what is titrations. Titration is a technique where a solution of known concentration is used to determine the concentration of unknown solutions. Typically, the titrant, the known solution, is added from burette and for a known quantity of the analyte that reaction until the reaction is complete. Question. Then friend, next question आ सकता है, what are the type of titrations? The different type of titrations are acid base titrations, complexometric titration, precipitate titration, redox titrations. तो दोस्तों मैं फिर से और एक भी बात बताना चाहता हूँ, ये क्वेश्चंस का आंसर्स यानी कि यही क्वेश्चन आपको पूछा जाएगा। जनरली आप quality control में जाओगे तो जो आपको बेसिक रिक्वायरमेंट इंस्ट्रूमेंट है उसके बेस पे मैं ये क्वेश्चन आंसर बना है। इसके अलग भी आपको कुछ क्वेश्चन आंसर है तो आप उसको भी फॉलो कर सकते हो। ये आंसर्स भी ऐसे इसलिए मैं आपको बोल रहा हूँ, एग्जैक्टली रीड आउट तो मैं नहीं कर रहा हूँ, मैं थोड़ा थोड़ा आपको जस्ट एक्सप्लेन कर रहा हूँ कि उसको कैसा है, उसके पीछे क्या है। आपको इतना थियोरेटिकल कितना भी नॉलेज हो, एक्चुअली उधर जाकर तो आपको एग्जीक्यूट करना है। तो थियोरेटिकल बेस में आप कुछ बता पाओगे तो एटलीस्ट 70-80% भी आप बता पाओगे तो interview का आपके ऊपर कॉन्फिडेंस बढ़ेगा। तो इसी के लिए ये थोड़ा रीड आउट करना है इसके लिए। फिर उसके बाद आपको जब एक्सपीरियंस आप गेन करते जाओगे फिर तो interview देने का तरीका और उसमें कैसे प्रिपरेशन लेना है वो टोटली सेपरेट है, वो मैं आपको डिफरेंट वीडियो में बताएंगे। Next is what is chromatography. Chromatography is a process for separating components of a mixture. To get the process started, the mixture is dissolved in a substance called the mobile phase, which is carried through a second substance called the stationary phase. तो यहाँ पे आपको mobile phase and stationary phase दोनों रहता है। तो एचपीएलसी में क्या रहता है, मोबाइल फेज लिक्विड रहता है, इसलिए एचपीएलसी लिक्विड क्रोमेटोग्राफी है, और गैस में मोबाइल फेज रहता है आपको गैसियस फॉर्म में, इसके लिए गैस क्रोमेटोग्राफी बोलता है। ये है दोनों basic major difference in this HPLC and GC में। Then uh, what are the types of chromatographics? There are at least 14 types of chromatographics available. But uh, दोस्तों इसमें से only 3 और 4 टेक्निक्स जो रेडिली हमारा फार्मास्यूटिकल लैब में यूज होता है। सबसे ज़्यादा जो यूज होने वाला है वो है आपको high performance liquid chromatography HPLC and then gas chromatography. HPLC generally आपको एसे टेस्ट परफॉर्म करने के लिए यूज होता है, देन आपको कायरल टेस्ट करने के लिए यूज होता है, देन आपको रिलेटेड सब्सटेंस के लिए एचपीएलसी यूज होता है। गैस क्रोमेटोग्राफी मेनली यूज होता है आपको residual solvents, related residual solvents के लिए, प्यूरिटी के लिए भी कई टाइम यूज होता है।
उसके छोड़ के जो नेक्स्ट है ये H P L C G C के बाद जो यूज होता है वो है ion chromatography, ion exchange chromatography, जो आईसी क्रोमेटोग्राफी बोलते हैं, इसको भी यूज होता है। और फिर रेयर यूज होता है टीएलसी और जेल फिल्ट्रेशन क्रोमेटोग्राफी भी होता है मॉलिक्यूलर वेट डिटरमिनेशन के लिए। बट अगर आप फार्मास्यूटिकल लैब में आ रहे हो तो ये H P L C and GC के लिए आप प्रिपेयर रहना। फ्रेंड्स, ये मैं freshers लोग कैसे interview के लिए प्रिपेयर होगा, कैसे उसको परफॉर्म करना है, क्या है, उसके बारे में मैं थोड़ा आपको जानकारी के लिए देखने की कोशिश किया है। अगर इसके बावजूद भी और कुछ इन डिटेल आपको क्वेश्चंस मन में आता है और कुछ आपको पूछना है, आप कमेंट सेक्शन में पूछ के मेरे को पूछ सकते हैं दोस्तों। दोस्तों ऑल द बेस्ट आपका अपकमिंग सभी इंटरव्यूज के लिए, आप सक्सेसफुल हो जाओ, job अच्छी से एंटर कर जाओ। ये इंडस्ट्री दो, दोस्तों मैं लास्ट सेवनटीन ईयर्स में हूँ, बहुत ही मेरे को तो बहुत ही फेवरेट है। आज पैशन से इसमें काम करने का, आप भी करो, क्योंकि ये काम जो है आप कुछ डिजीज, कुछ आ, मतलब अनहेल्दी लोगों के लिए कर रहे हो, जिसका हेल्थ अच्छे करने के लिए, कुछ अच्छे काम के लिए कर रहे हो। तो जो भी काम करना दोस्तों freshers में आप ध्यान से करो, रिस्पेक्टफुली करो काम को, काम को आप बहुत सीरियसली लेना, क्योंकि दोस्तों मैं बोल पहले से भी बोला, पहले भी बोला, ये प्रोडक्ट और बाकी दूसरे कोई प्रोडक्ट्स के लिए जैसे नहीं है। ये प्रोडक्ट्स है किसी को अच्छे के लिए, किसी को अच्छे भले करने के लिए, किसी को डिजीज से निकालने के लिए आप काम कर रहे हो। तो दोस्तों thank you, all the best for listening my this topic.